हाई वेलकर तो माच चनल चले क्विशन नमर 16 साल करते हैं तो ध्यान देजीगा थ्री टाप्स ABC can fill an overhead tank in 6 hours 8 hours and 12 hours respectively हाउ लंग उड़ दे थ्री टाप्स टेक तो फिल इंप्ली टांक if all of them are open together तो ध्यान देजीगा इसमें कोई problem नहीं है कर रहा है कि ABC तीन टाप्स है ठीक है और वो एक empty एक overhead tank को fill कर रहा है ठीक है 6 hours में A कर रहा है और B कर रहा है अकेले 8 hours में और C कर रहा है अकेले alone 12 hours में तो पहले इन बातों को लिख लेंगे और यह सुन बोला है मतलब कि तीनों मिलकर के एक साथ कितने time में fill up कर देंगे तो बहुत असान है धान देजीगा तो मैंने यहापर सब जो भी दिया हुआ है वो मैंने दिख लिया है time जो A, B, C जो टैप्स ले रहे हैं fill करने के लिए अब हमें निकलना पड़ेगा पहले पहले निकलना है तीनों का निकलना है न कि तीनों मिलकर के कितने दिर में करेंगे इसके बाद निकल लाएगा कि B, जो है, 1 आओर में कितना फिल कर रहा है। उसके बाद C, जो है, 1 आओर में कितना फिल कर रहा है। कैसे पता करेंगे। यहें पर हम यूनुटी में से लगाएंगे। कैसे। देखिए, A, जो है 6 hours में पूरा complete फिल कर रहा है। तो जो टैंक है वो complete आप समझे कि one है इसे माल जी कि tank ऐसे बरा देते हैं हम थोड़ा सा roughly ओके तो माल जी टैंक ही है और इस टैंक को fill हो रहा है तो यहां पर देखिए यहां से लिकर करके और यहां तक यदि यह complete fill हो जाएगा इसका मतलब कि पूरा whole amount of work complete हो जाएगा मतलब इ देखिए यहां पर six hours में full हो जा रहा है by tap a मतलब कि हम लिए सकते हैं कि six hours में one amount of work हो जा रहा है one amount of work का मतलब यहां मतलब क्या है कि tank full complete भर गया तो यहां पर हम निकाल सकते हैं कि one hour में जो a tap हो कितना fill करेगा क्या करेंगे six से divide कर देते हैं और similarly ऐसे ही जो है one by eight hours में sorry one by eight amount of work जो है b कर लेगा one hour में और similarly जो है c का भी वैसे निकाल लेंगे तो चलिए इसी बात को हम लिख लेते हैं पहले तो अब जो है हम यहां पर लिख लिए हैं तो work done by tap a to fill the tank in one hour is equal to one by six okay and the tap b के तरकितना होंका one upon eight और cioè c के तरकितना हो हम one upon 12 तो मैंने यह तीनों का जो है one hour में निकाल लिया है कि individually तीनों जो टैप्स है वो one hour में how much amount of work जो है कर लेंगे तो work क्रने का मतलब क्या है कि कितना amount of water जो है इसमें fill कर लेंगे ठीक है अब तीनों जदी एक साथ 1 hour तक चलेंगे तो 3 मिल करके कितना कर लेंगे तो यह निकालना पड़ेगा पले हमें तो हम कैसे निकालेंगे कि इन 3 में आइड कर देंगे तो मिल जाएगा कि A B C 3 मिल करके 1 hour में कितना amount of work कर लेंगे ठीक है तो अब यहाँ पर work done by A, B and C all to fill the tank in one hour इसको लुक्या हो जाएगा इनको add कर लेते हैं तो 1 upon 6 plus 1 upon 8 plus 1 upon 12 ठीक है तो इनका जो है LCM होगा वो होगा 48 I think yes 48 होगा अब निकाल ली जोगा इसका LCM तो 6 6 8 जा 48 plus 8 6 जा 48 and 12 4 जा 48 plus 4 right ठीक है अब यहाँ पर कितना हो जागा 8 6 14 14 and 4 18 18 upon 48 यहाँ से कुछ कैसे राट हो जागा जैसे कि यहाँ पर 2 से 2 9 जा 18 and 2 2 जा 4 2 4 जा 8 3 से फेसी कर जाज की नल होगा यहाँ पर 30 जा 9 and 3 8 जा 24 मिंस आज आगा यहाँ पर 3 upon 8 अब दीक है यहाँ पर तीनों मिल करके 1 hour में जो है 3 by 8 amount of work कर लेंगे मतलब कि 3 by 8th part of the tank fill कर लेंगे ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि 3 8th part of the tank will be filled by all working together for one hour ठीक है तो यहाँ पर जो है हम लगाएंगे अब जो है जो है जो है इस तरीक से कुछ लगाएंगे कि 3 by 8 amount of work है मतलब 3 by 8 amount of जो tank का जो मतलब amount है वो 3 के द्वारा a plus b plus e इस तीनों के द्वारा one hour में fill हो जाता है तो यहाँ पर हम निकालेंगे कि one amount of work जो यह one है हमें वह ही तिन गनला है कि 3 के द्वारा जो one amount of work है वो कितने घंटे में होगा कितने आवर में होगा तो हम इसको निकाल सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर लाना पड़ेगा one वह लाने के लिए हमें 8 by 3 से मतलब है करना पड़ेगा यहाँ भी मतलब है करना पड़ेगा 8 by 3 से तो मिल जाएगा कि one amount of work जो है हो ए प्लस बी प्लस इन तीनों को द्वारा इन 8 by 3 यहां मतलब ले करते हैं तो 8 by 3 आवर में ठीक है तो ऐसे करके आप सोचेंगे लेकिन लिखेंगे थोड़ा सा अले तरीके से तो इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ पर लिख लेता हूँ ठीक है तो यह समझाने के लिए था तो यहाँ पर क्या देगा तो तो यहां पर क्या देगा तो टाइम टेकन तो फिल दे तैंक भाई A.B.A.B.C. टापस तोगेधर इस इक्वाल टो एत अपान थ्री एक यहाँ आवर मीलेंगे लेकिन हम इसको जो है फ्रैक्शन स्में रिख लेंगे तो 3 से टिवाट कर लिए यह त्री टूजा 6 means 2 hours and fraction मिलेगा 2 upon 3 means 2 hours 2 by 3 hours तो इसको minute में भी विदा सकते हैं में साब भी सकते हैं कि 2 hours and 2 by 3 को आप बदलेंगे यदि hour को minute में 2 by 3 into 60 करना पड़ेगा तो minute में यह convert हो जाएगा और यह मिल जाएगा आपको 3 बंजा 3 and 2 टूजा 6 20 हो जाएगा और यह 22 टूजा 40 हो जाएगा means 40 minutes जाली सकता हैं कि 2 hours and 40 minutes this will be your answer okay तो आप यह बोलिए या यह बोलिए या फिर ही बोलिए सब जो है answer ही है तो आपको समझ में आ गया होगा तो एक बार लाइक कर दीजिए आपने दोस्तों को सेल करी और कोई भी doubt होता है तो कॉन्वक्स में जरूरू लिखेगा thank you so much for watching